हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप 1209 कन्ट्रोller को एक्स्ट्रा रिले कैसे अटैच कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है 1209 का ये जो रिले होता है दोस्तों, ये बार बार ख़राब होता है, शॉर्ट हो जाता है। इसलिए एक तो हम उसकी जगह अच्छी क्वालिटी के राणा जी वगैरह ओसवाल के रिले चेंज करते हैं, या फिर एक कोई भी बड़ा रिले उसको कनेक्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो मान लो आपके पास ये 5 pin relay है और इसको आपको कन्ट्रोलर के साथ कनेक्ट करना है, तो इसे कैसे कनेक्ट, कनेक्ट किया जाएगा यह पूरी विस्तार से जानकारी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। वैसे देखा जाए तो दोस्तों हम इस रिले को यूज़ करके भी इस रिले को ऑन कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको इस रिले को यूज़ करके इसे कैसे ऑन किया जाता है ये बताऊंगा, उसके बाद में इस रिले का कोई काम नहीं, डायरेक्ट इसे कैसे ऑन कर सकते हैं ये भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम अडेप्टर की जो 12 वोल्ट सप्लाई है दोस्तों, उसके प्लस वाली जो वायर है उसको एक तार एक्स्ट्रा जोड़ लेते हैं ताकि हम रिले को करंट दे सकें। और अभी हम ये प्लस वाली वायर प्लस में डाल देंगे और ये जो हमारा एक एक्स्ट्रा वायर है जो हम रिले को जोड़ने वाले हैं दोस्तों, उसका माइनस ले लेते हैं अभी माइनस में दोस्तों। ये देखिए, आप सभी लोगों को ये पता है ये रिले वर्क कैसे करता है। इसका ये जो सॉकेट है दोस्तों, अगर इस रिले को हमने ये दो पॉइंट पे अगर 12 वोल्ट डीसी सप्लाई दिया तो ये तीनों पॉइंट एक दूसरे के साथ अटैच हो जाते हैं दोस्तों। और अगर सप्लाई निकाल लिया तो ये आपस में एक दूसरे से दूर हो जाते हैं दोस्तों। ऐसा ये रिले काम करता है। तो ये वाली वायर मैं इसे 12 वोल्ट सप्लाई के तौर पे यूज़ करूंगा। इसीलिए दोस्तों मैंने कन्ट्रोलर में जो 12 वोल्ट सप्लाई दिया जा रहा है दोस्तों, उसको एक वायर जोड़ दी है और एक इसकी रिले की दोस्तों माइनस की वायर जोड़ दी है। तो अभी फ़िलहाल इसे हम कन्ट्रोलर की वायरिंग कर लेते हैं। ये देखिए आप, ये प्लस वाला दोस्तों मैं सीधा सीधा इसके अंदर अटैच कर दे रहा हूँ। 12 वोल्ट प्लस है दोस्तों ये अडप्टर का वायर। उसके बाद में दोस्तों ये माइनस वाली वायर भी हम कन्ट्रोलर में लगा देते हैं। ठीक है, अब दोस्तों ये जो प्लस वाली वायर अपन ने एक्स्ट्रा ली थी छोटी सी, वो मैं रिले सॉकेट में डाल दे रहा हूँ। ये देखिए, ये इस रिले का सॉकेट है दोस्तों।
और जो हम एक्स्ट्रा रिले लगाने वाले हैं दोस्तों उसका प्लस वाला वायर, क्योंकि माइनस तो डायरेक्ट मिल गया, अब प्लस वाली वायर को हम रिले सॉकेट में डालेंगे। बिल्कुल, ये देखिए दोस्तों, प्लस वाली वायर मैंने रिले सॉकेट में डाल दी। जैसे ही ये छोटा वाला रिले ऑन हो जाएगा दोस्तों, ये जो 12 वोल्ट सप्लाई अडोप्टर से आया ये डायरेक्टली इस वायर में आ जाएगा दोस्तों। जैसे ही मान लो, जैसे ही रिले ऑन हो जाएगा, ये 12 वोल्ट सप्लाई इधर आ जाएगा दोस्तों ये वायर को। और ये जो 12 वोल्ट सप्लाई है दोस्तों, जो रिले ऑन होने के बाद आने वाला है, वो मैं इस रिले को दे दूँ दोस्तों बड़े वाले। अभी फ़िलहाल मैं इसकी आपको नॉर्मल फिटिंग बता रहा हूँ दोस्तों, टेम्पररी, परमानेंट फिटिंग नहीं कर रहा हूँ। ये देखिए आप, सीधा सीधा मैं इसमें वैसे ही वायर लगा रहा हूँ दोस्तों, अटैच नहीं कर रहा हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों हमने क्या किया, इस रिले का यूज़ करके बड़े रिले को ज्वाइन कर दिया दोस्तों 12 वोल्ट डीसी सप्लाई पे। जैसे ही मैं कन्ट्रोलर ऑन करता हूँ, आप देख सकते हो ये रिले के साथ ये रिले भी एक्टिव हो चुका है। बट एक्टिव है समझेगा कैसे, तो दोस्तों मैं एक, एक वायर और होल्डर ले रहा हूँ दोस्तों, आप देख सकते हो। फिलहाल मैं इसे बंद कर देता हूँ, इसके अंदर एक लाइट भी लगा देता हूँ। क्या लगा,
हम्म।
चालू है क्या?
हो।
ये देखिए दोस्तों, मैंने एक वायर होल्डर लिया है दोस्तों और इसे प्लग को ऑन भी कर दिया, लेकिन फिर भी लाइट चालू नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने एक वायर बीच में से काट ली है दोस्तों। ये देखिए, जैसे मैं इसे टच करता हूँ दोस्तों ये ऑन हो जाता है। तो अभी हमें क्या करना है, ये कनेक्शन जो है दोस्तों ये रिले को लगाना है बड़े वाले। तो ये बड़े वाले रिले को दोस्तों हम ये कनेक्शन कर देंगे। ये देखिए आप, अभी फ़िलहाल मैंने बोला आपको मैं टेम्पररी कनेक्शन कर रहा हूँ दोस्तों, परमानेंट कनेक्शन नहीं कर रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों कन्ट्रोलर भी ऑन हो गया, साथ में छोटा रिले भी ऑन हो गया दोस्तों और बड़ा रिले भी ऑन हो गया दोस्तों। अभी ये ऑपरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये चेक करने के लिए आप देख सकते हो, ये जो डायरेक्ट वाली वो एसी की वायर है दोस्तों वो इसी कन्ट्रोलर के साथ है या इसी रिले के साथ है दोस्तों। और ये कन्ट्रोलर अभी जैसे ही टेम्परेचर बढ़ जाएगा आप देख सकते हो ये रिले तो ऑफ होगा ही होगा, उसके साथ वो वाला रिले भी अपने आप ऑफ हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, दोनों रिले साथ में वर्क कर रहे हैं दोस्तों। लेकिन अभी हमने क्या किया है दोस्तों, इस रिले को इसे अटैच किया है। अगर मान लो यही रिले अगर ख़राब हो गया, अभी तो फिलहाल ऐसा अटैच करोगे तो इस पे ज़्यादा लोड नहीं आएगा, बट मान लो कुछ दिन के बाद में ये रिले ख़राब हो गया तो फिर आप क्या करोगे, तो इसे हम डायरेक्टली भी जोड़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसे डायरेक्टली भी। अभी 12 वोल्ट सप्लाई ये रिले को इसमें से जा रहा है दोस्तों। अभी यहाँ से वायर निकाल के मैं आपको डायरेक्ट वायर कैसे लगाना है दोस्तों ये भी बताऊंगा, तो इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा कंटिन्यू कीजिएगा लास्ट तक। अभी फ़िलहाल मैं इसे बंद कर देता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, अब इसकी मैं ये वायर खोल लेता हूँ दोस्तों, कौन से रिले को गए हुए। ये देखिए इसकी ये जो एक्स्ट्रा लूप डाली थी दोस्तों, ये भी निकाल लेता हूँ। सिर्फ अभी कन्ट्रोller को 12 वोल्ट डीसी सप्लाई जाएगा दोस्तों। ये देखिए अब ये दो दो वायर दोस्तों इस रिले को ऑन करने वाली, तो इसे अब हमें कहाँ देना है। तो ये दोस्तों ये जो कन्ट्रोller होता है ना, इसके पीछे आप देख सकते हो ये पॉइंट और ये ऊपर वाला, ये तीन पॉइंट में से ऊपर वाला और ये नीचे वाला ये एसी पॉइंट है। इधर का जो होता है दोस्तों ये वाला, ये वाला एसी पॉइंट है, ये वाला भी एसी पॉइंट है, लेकिन ये वाला दोस्तों 12 वोल्ट प्लस है और ये 12 वोल्ट माइनस है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो इसे हम डायरेक्टली कनेक्ट करने वाले दोस्तों। ये देखिए आप, ये देखिए दोस्तों, इस 5 pin relay की जो 12 वोल्ट प्लस और माइनस की जो वायर है दोस्तों, अब हम इस कन्ट्रोller के पीछे डायरेक्टली ज्वाइन कर दे रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए प्लस लग चुका है दोस्तों और ये माइनस। ये देखिए दोस्तों, इसका डायरेक्टली कनेक्शन हो चुका है। अब ये वाला रिले ऑन रहे या ना रहे, जैसे ही कन्ट्रोller वर्क करेगा दोस्तों, 12 वोल्ट सप्लाई जो इस रिले को मिलने वाली है, साथ साथ दोस्तों इस रिले को भी मिलेंगी और ये हमारा जो कट पॉइंट है ये वर्क हो जाएगा। ये देखिए आप इसे ऑन करते हैं अभी और कन्ट्रोller को अडप्टर का सप्लाई भी देते हैं दोस्तों। ये देखिए अभी फ़िलहाल आप देख सकते हो कि कन्ट्रोller का सप्लाई पूरी तरह से खाली है। इस 5 pin relay को सप्लाई यहाँ से गया हुआ है दोस्तों, ठीक है। ऐसे इस तरह से आप इस 1209 कन्ट्रोller को जितने चाहो उतने रिले अटैच कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यहाँ से सप्लाई लेते हो तो इस कन्ट्रोller को आप 5 pin relay जैसे जितने चाहो उतने बड़े रिले अटैच करके जितने चाहो उतने लाइट आप इस पर ऑपरेट कर सकते हो। और अगर आप ऐसा करते हो दोस्तों तो इसका जो लाइफ है वो बहुत बढ़ जाता है, ये सालों साल ख़राब नहीं होगा। अभी फ़िलहाल मैं ये एक वायर बंद कर रहा हूँ, निकाल रहा हूँ दोस्तों, ताकि आप लोगों को पता चले कि यहीं से इस रिले को सप्लाई गया हुआ है। ये देखिए मैं एक वायर निकाल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने वायर निकाला उधर बड़ा वाला रिले कटआउट हो गया दोस्तों। जैसे मैं लगाऊंगा वो ऑन हो जाएगा। ये देखिए, वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।